हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा React JS interview questions का सेशन नंबर टेन है और मैं यहाँ पे वही इंटरव्यू क्वेश्चंस बताता हूँ जो इस टाइम React JS के इंटरव्यू में पूछे जा रहे हैं। कहने का मतलब है ये सब लाइव क्वेश्चंस हैं। तो मैं आपको ये कहूँगा कि अगर आप React JS के इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आपको ये क्वेश्चंस करके जाने चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब मैं अपने वीडियो में आगे बढ़ता हूँ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैंने आपके सामने कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस लिखे हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है unidirectional data flow in React JS, ठीक है। तो अब मैं आगे बढ़ता हूँ। तो unidirectional data flow in React JS क्या होता है? देखिए, React JS के अंदर क्या होता है कि जैसे मान लीजिए एक पेरेंट component होता है और एक चाइल्ड component होता है। तो आप React JS में ये कर सकते हैं कि पेरेंट component से चाइल्ड component में डेटा पास कर सकते हैं using props, but child component से पेरेंट component में पास नहीं कर सकते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Unidirectional data flow. यहाँ पे लिखा भी है मैंने React follow unidirectional data flow. इसको हम लोग वन वे डेटा बाइंडिंग भी बोलते हैं। अगर आपसे इंटरव्यू में कोई पूछ लेगा कि वन वे डेटा बाइंडिंग क्या होती है, या आपसे पूछेगा Unidirectional डेटा फ्लो क्या होता है, तो आप यही आंसर देंगे। कहने का मतलब है कि आप React JS के अंदर पेरेंट component से चाइल्ड component में डेटा ला सकते हैं using props, but child component से पेरेंट component में डेटा नहीं ले जा सकते हैं। इसको बोलते हैं Unidirectional डेटा फ्लो। यही मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ लिखा है you can pass data from parent component by a props and can receive in child component, but we can't pass data from child component to parent component, ठीक है। Also child component can't update और modify the data on their own, मतलब चाइल्ड component डेटा को अपडेट भी नहीं कर सकता है, ठीक है। We can say React follow clean data flow architecture. इसको हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि React clean data flow architecture follow करता है। इसके एडवांटेज हैं, डीबगिंग इजीली हो जाती है, बेटर कंट्रोल होता है, इफिशियंसी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस समय पूछा जा रहा है, आपको इसको करके जाना चाहिए। और इसको मैंने थोड़ा सा कोड में ही बता देता हूँ आपको। देखिए, ये मैंने एक पेरेंट component बनाया हुआ है, ठीक है, मतलब कोड से भी क्लियर कर देता हूँ। तो ये पेरेंट component बनाया हुआ है, यहाँ पे मैंने एक चाइल्ड component कॉल किया है, ठीक है, और ये मैसेज क्या है, एक प्रॉप्स है, ठीक है।
देखिए हमने चाइल्ड, अभी देखो मैं नेक्स्ट स्क्रीन पे चलता हूँ, ये चाइल्ड component है मेरा, ठीक है, और ये हमारा पेरेंट component है। यहाँ पे हमने चाइल्ड component को इंपोर्ट किया है और यहाँ मैसेज लिखा एक प्रॉप्स और उसमें मैंने ये वैल्यू पास करी है, ठीक है, और ये चाइल्ड component में एज ए प्रॉप्स रिसीव करके उसे एक्सेस कर लिया, ठीक है। तो अगर आपसे कोई कोड कहेगा तो आप उसको भी बना के दिखा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा कभी-कभी कोई कोई क्वेश्चन ऐसा भी पूछ लिया जाता है, जैसे ये how to pass data from child to parent component, क्योंकि अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि React जो है Unidirectional डेटा फ्लो फॉलो करता है, पेरेंट से चाइल्ड में डेटा ला सकते हो, चाइल्ड से पेरेंट में नहीं ला सकते हो। लेकिन इंटरव्यू वाला बंदा आपसे ये भी कह सकता है कि कभी मान लीजिए हमारी ऐसी कोई रिक्वायरमेंट आ जाए, हमें चाइल्ड component का डेटा पेरेंट component में लाना हो तो क्या करेंगे, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे वो भी बता देता हूँ। ये मैंने पेरेंट component बनाया हुआ है, ठीक है, और ये चाइल्ड component है, करेक्ट। अब मैं बैक चलता हूँ, यहाँ पे मैंने चाइल्ड component इंपोर्ट किया हुआ है, ठीक है, और यहाँ चाइल्ड component में एक फंक्शन पास कर दिया है। देखिए मैंने फंक्शन पास कर दिया है यहाँ पे, शो फंक्शन। हैंडल फंक्शन क्या है, ये एक प्रॉप्स है, एक फंक्शन पास करा है एज ए प्रॉप्स, ठीक है। और ये फंक्शन कहाँ है, ये हमारा चाइल्ड फंक्शन के अंदर, ये चाइल्ड component है, ठीक है। यहाँ हमने एज ए प्रॉप्स रिसीव कर लिया और यहाँ से मैसेज डाला और ये मैसेज हमारे यहाँ पे आ गया और हमने इसे मैसेज प्रिंट कर दिया। तो ये तरीका होता है आप चाइल्ड component से पेरेंट component में डेटा ले आ सकते हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन और है, how many way to call APIs in React. ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जा रहा है, React के अंदर एपीआई को कितने तरीके से कॉल किया जा सकता है। तो तीन तरीके हैं, एक है XML HTTP request, दूसरा फैच एपीआई, तीसरा एक्सॉस। तो ये तीन तरीके हैं जिसके थ्रू हम React JS में एपीआई कॉल कर सकते हैं। What are the advantage of Redux with React JS, मतलब Redux के क्या-क्या एडवांटेज हैं, ये भी अक्सर इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है। तो एडवांटेज क्या-क्या है, सेंट्रलाइज स्टेट मैनेजमेंट होता है, मतलब हमारे Redux के अंदर एक स्टोर होता है, उसके अंदर हम लोग सारी स्टेट रखते हैं। Easy state transfer between components, मतलब कंपोनेंट्स के अंदर इजीली स्टेट्स को हम ट्रांसफर कर सकते हैं। इजी टू डिबग, Performance optimization, great supportive community, ठीक है, स्टोरिंग लॉन्ग टर्म डेटा, मतलब लॉन्ग टर्म डेटा आपको स्टोर करके रखता है। तो ये सारे Redux के एडवांटेज हैं, ये भी इंटरव्यू में इस टाइम पूछे जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बोलूँगा कि आप ये सब इंटरव्यू में क्वेश्चन तैयार करके जाइएगा। और इस समय Redux React JS का मार्केट बहुत अच्छा चल रहा है और इस समय काफ़ी ओपनिंग्स भी आ रही हैं। तो मैंने यहाँ पे अपनी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसमें से आप पूरी प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियोस हैं, करीब टेन वीडियोस मैंने बना दिए हैं, ठीक है, वो जितने भी क्वेश्चन वो सारे इंपॉर्टेंट हैं, वो सारे आप करके जाइएगा तो आपके इंटरव्यू क्लियर होने के बहुत बहुत चांसेस हैं। और फ्रेंड्स इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करिएगा। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो फिनिश होता है, धन्यवाद, बाय बाय।